Hello everyone, welcome to our YouTube channel RNCC Nursing Online Coaching and Test Series. So जैसा कि आप सभी को पता है, आज जो एग्ज़ाम हुआ था वो था Rajasthan CHO का। तो उसके अंदर टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस आए थे। तो अपन क्या करेंगे, उन क्वेश्चंस की आंसर की अपन यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। तो मोस्ट ऑफ the questions की अपन आंसर की देख लेंगे इस पार्ट में, बाकी कुछ क्वेश्चंस बचेंगे तो उसको अपन नेक्स्ट पार्ट के अंदर बना के यहाँ पे अपन शाम को ही आज अपलोड कर देंगे। ठीक है, तो uh, शुरू करते हैं आज के अपने एमसीक्यू सेशन को, क्लास को। फर्स्ट एमसीक्यू हमारे पास में ब्रेकीथेरेपी मींस, ब्रेकीथेरेपी का क्या मतलब होता है? ऑप्शन हमारे पास में chemotherapy, therapy with radiation therapy, internal radiation therapy, external radiation therapy या फिर रेडिएशन थेरेपी विथ सर्जरी। तो ब्रेकीथेरेपी का क्या मतलब है? देखिए इसके अंदर हमारा जो ऑप्शन करेक्ट रहेगा वो रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ब्रेकीथेरेपी में क्या होता है, इंटरनल रेडिएशन थेरेपी एक तरीके से काम में ली जाती है। इसके अंदर क्या होता है कि जो भी अपने जो कैप्सूल्स है, जो क्या करते हैं जिनसे रेडिएशन निकलता है, रेडिएशन सोर्स के लाइक कैप्सूल्स हो गए, रिबन्स हो गया, ठीक है, तो ऐसी चीज़ को बॉडी के अंदर इम्प्लांट करते हैं। ठीक है, बॉडी के अंदर क्या करते हैं, इम्प्लांट करते हैं नियर ट्यूमर। ठीक है, तो ये ब्रेकीथेरेपी एक किस प्रकार का है, इंटरनल रेडिएशन थेरेपी का टाइप है। ओके, अपन जरा डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्ट अपन आंसर पे बात करेंगे। डिस्कशन अपन फिर कभी अपनी एमसीक्यू जो अपन चलाते आ रहे हैं डेली बेसिस पे उसके अंदर अपन करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, Kegel exercises are useful to control. ठीक है, Kegel exercises are useful to control blood sugar level को, या फिर हार्ट रेट को, या फिर यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस को, या फिर ओबेसिटी को। कीगल एक्सरसाइज किसके लिए काम में ली जाती है? तो कीगल एक्सरसाइज क्या करता है, ये यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस को क्या करता है, प्रिवेंट करने को काम काम में आता है। ठीक है, जो ड्रिबलिंग ऑफ यूरिन देखने को मिलता है, तो ये यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस को यहाँ पे ट्रीट करने में काम में आता है। ठीक है, साथ साथ में अगर कोई अपनी बॉडी के अंदर कोई भी पेल्विक फ्लोर की मसल्स की यहाँ पे कोई किसी प्रकार की प्रॉब्लम होती है, उसके अंदर भी कीगल एक्सरसाइज इफेक्टिव रहती है। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, which of the following is not useful in the treatment of burn. तो बर्न के केस में कौन सी मेडिसिन को, कौन सी ड्रग को जो है वो ट्रीट में नहीं लिया जाता है, ट्रीटमेंट में काम में नहीं लिया जाता है। ऑप्शन हमारे पास में mafenide acetate, benzyl alcohol solution, silver sulfadiazine या फिर सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन। ठीक है, ये भी सिल्वर सल्फाडाइजीन काम में लेते हैं, आ, सिल्वर नाइट्रेट भी काम में लेते हैं एंड मेफेनाइड एसिटेट भी काम में लेते हैं। तो कौन सा काम में नहीं लेंगे, बेंजिल एल्कोहल। ठीक है, बेंजिल एल्कोहल में एल्कोहल क्या करता है, स्किन को इरिटेशन करता है, और अगर वो बर्न हो रहा है तो वहाँ पे ज़्यादा स्किन इरिटेशन होगी, स्किन जो है वहाँ पे रेडिश हो जाएगी। ठीक है, तो इसलिए बेंजिल एल्कोहल को अपन काम में नहीं लेते हैं। ठीक है, बाकी सभी को काम में लेते हैं। तो जैसे आगे आपको जैसे सीएचओ में और आगे क्वेश्चन पूछ ले तो मेफेनाइड एसिड फाइव परसेंट अपन यूज में लेते हैं, सिल्वर नाइट्रेट को अपन जीरो पॉइंट फाइव परसेंट में अपन यूज में लेते हैं। साथ साथ में अपन जैसे सिल्वर सल्फाडाइजिन को अपन वन परसेंट को इस सॉल्यूशन जो रहता है वो यूज में लेते हैं, ठीक है, पोविडोन आयोडीन भी यूज में लेते हैं, ठीक है। तो बेंजिल एल्कोहल सॉल्यूशन को अपन काम में नहीं लेते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है, if body temperature of a patient is 40 degree Celsius then what will be value in Fahrenheit. ठीक है, आपसे क्या पूछा है, फ़ारेनहाइट की वैल्यू पूछी है यहाँ पे, ठीक है। सेल्स अपने पास में क्या है, 40 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है, ये पूछा गया कितना वैल्यू आएगी। ऑप्शन हमारे पास में क्या है, 104 degree Fahrenheit, 106 degree Fahrenheit, 100 degree Fahrenheit या फिर 102 डिग्री फ़ारेनहाइट। तो देखिए अपन इसको करना है किसमें, फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 40 multiply by nine upon five into sorry plus यहाँ पे प्लस थर्टी टू, ठीक है, ये अपना रहता है फॉर्मूला। तो इसके अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा, एक सौ, one hundred four degree Fahrenheit यहाँ पे अपना आंसर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे प्लस करना है थर्टी टू को, तो ये क्या आ जाएगा, फ़ारेनहाइट। ओके, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, option number A. Next MCQ है, the presence of albumin in urine and increase in blood pressure during pregnancy indicate. देखिए क्या हो रहा है, प्रेगनेंसी के अंदर ब्लड प्रेशर बढ़ रहा है, साथ साथ में एल्बुमिन यूरिन के अंदर दिखाई दे रहा है, तो मतलब क्या हो गया, एल्बुमिन क्या होती है, एक तरह की प्रोटीन यूरिया, तो प्रोटीन यूरिया हो रहा है, प्लस हाइपरटेंशन हो रहा है, और एक वर्ड अगर और दे देता है एग्जामिनर इसके अंदर क्या, एडिमा। तो अगर ऐसा कंडीशन हमें देखने को मिलती है तो ये क्या होता है, ऑप्शन हमारे पास में क्या है, gestational diabetes, glycosuria, gestational hyperlipidemia या फिर प्री एक्लेम्पसिया। तो ये जो कंडीशन होती है ये कौन सी कंडीशन है, प्री एक्लेम्पसिया की कंडीशन है, ठीक है। प्री एक्लेम्पसिया के अंदर प्रोटीन यूरिया देखने को मिलता है, हाइपरटेंशन देखने को मिलता है, साथ साथ में एडिमा भी देखने को मिलता है। और इन दोनों के साथ में अगर एक और चीज मिला दे क्या, कन्वर्जन, तो क्या बन जाएगा, एक्लेम्पसिया, ठीक है। ये हमारी जो प्रीवियस एमसीक्यू क्लासेस थी उसके अंदर प्री एक्लेम्पसिया एक्लेम्पसिया के क्वेश्चंस भी करवा रखे हैं, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा आज का, the best way to treat liquid waste such as blood, urine and hospital sewage is. क्या पूछा आपसे, लिक्विड वेस्ट को ट्रीट करने का बेस्ट वे कौन सा है। सिंपल आंसर, लिक्विड वेस्ट को ट्रीट करने का बेस्ट वे कौन सा है, माइक्रोवेव इरिडेशन या फिर फिजिकल डिसइंफेक्शन या फिर केमिकल डिसइंफेक्शन या फिर इनर्टाइजेशन। तो बहुत से बच्चों ने इनर्टाइजेशन किया होगा, तो इसके अंदर हमारा आंसर क्या रहेगा, केमिकल डिसइंफेक्शन, ठीक है। तो best way to treat liquid waste, तो लिक्विड वेस्ट को ट्रीट करने के लिए क्या काम में लेंगे, केमिकल डिसइंफेक्शन को हम काम में लेते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, pursed lip breathing is seen in, ठीक है, पर्स लिप ब्रीथिंग कौन सी कंडीशन में देखने को मिलती है। ऑप्शन हमारे पास में क्या है, न्यूमोनिया, एटेलेक्टेसिस, न्यूमोथोरेक्स और COPD, COPD chronic obstructive pulmonary disease. तो कौन सी कंडीशन में पर्स लिप ब्रीथिंग देखने को मिलती है।
इसका जो करेक्ट आंसर जो रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर डी, सीओपीडी और साथ में अस्थमा वाली कंडीशन में क्या देखने को मिलता है, पर्स लिप ब्रीथिंग की जो अपना पैटर्न है वो देखने को मिलता है, ब्रीथिंग का पैटर्न होता है पर्स लिप ब्रीथिंग, ठीक है, किसमें देखने को मिलेगा, सीओपीडी और asthma. Next MCQ, when was India declared polio free country by C W H O? ठीक है, डब्ल्यू एच ओ के द्वारा पोलियो फ्री इंडिया को कब डिक्लेयर किया गया था? ऑप्शन ए हमारे पास में 27 मार्च 2014, बी क्या है फिफ्थ अगस्त 2018, सी है 1 मई 2020 और डी है 14 जुलाई ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्सटीन। तो कौन सी एज, सॉरी, कौन, सॉरी, कौन सी डेट को इसको किया गया था? इसका ऑप्शन रहेगा हमारे पास में ऑप्शन नंबर ए 27 मार्च 2014 को यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया था डब्ल्यू एच ओ से कि इंडिया जो है वो पोलियो फ्री हो चुका है, ठीक है, इराडिकेट नहीं हुआ है तो बट ये पोलियो फ्री हो चुका है। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, which vaccine is not administered within six week of age of, six week of age to a child as per universal immunization schedule? ठीक है, तो यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल के अकॉर्डिंग सिक्स वीक के बच्चे को अपन कौन सी वैक्सीन जो है उसका एडमिनिस्ट्रेशन अपन नहीं करेंगे? ऑप्शन क्या है, measles, oral polio vaccine, hepatitis B और बीसीजी बेसिलस काल्मेट्स गुएरिन, इसको हम यूज में नहीं लेंगे। तो इसके अंदर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, मीजल्स, ठीक है। तो ऐसे केस में मीजल्स को जो है हमें एक्सक्लूड करना होता है क्योंकि मीजल्स जो है वो एट अपने सिक्स वीक के अंदर अंदर मीजल्स को नहीं लगाते हैं, बाकी की तीनों डोज एट बर्थ लग जाती है और आगे भी इनकी डोज कंटिन्यू रहती है, बट मीजल्स सिक्स वीक से पहले अपन कंटिन्यू नहीं करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, एपिस्टेक्सिस मीन्स, एपिस्टेक्सिस का क्या मतलब है? Bleeding from stomach, bleeding from nose, bleeding from pancreas या फिर ब्लीडिंग फ्रॉम कफिंग, ठीक है। तो epistaxis easy question, direct option number B, bleeding from nose is called epistaxis. Next MCQ, which of the following hormone is responsible for milk let down reflex during lactation? ठीक है, जो लैक्टेशन की प्रोसेस रहती है उसमें मिल्क लेट डाउन रिफ्लेक्स को रेस्पॉन्सिबल कौन सा हार्मोन रहता है? ठीक है, मतलब क्या है पूछा आपसे कि मिल्क को लेट डाउन रिफ्लेक्स जो है मिल्क का, उसके लिए कौन सा हार्मोन रेस्पॉन्सिबल होता है? ऑक्सीटोसिन, प्रोलैक्टिन, एस्ट्रोजन या फिर ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन। तो इसके लिए जो रेस्पॉन्सिबल हार्मोन है वो कौन सा होता है? ऑक्सीटोसिन, ठीक है, ऑक्सीटोसिन को मिल्क लेट डाउन हार्मोन भी कहते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है, national programme for family planning was launch in India. ठीक है, इंडिया के अंदर national programme for family planning कब स्टार्ट किया गया था? नाइन, नाइनटीन फोर्टी एट में, नाइनटीन फिफ्टी में, नाइनटीन फिफ्टी टू या फिर नाइनटीन सिक्सटी टू। तो इसके अंदर किसको किया गया था? नाइनटीन फिफ्टी टू के अंदर जो है वो नेशनल फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को यहाँ पे स्टार्ट कर दिया गया था, लॉन्च कर दिया गया था इंडिया में नाइनटीन फिफ्टी टू को। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, Who is the father of vaccination, ठीक है, फादर ऑफ वैक्सीनेशन किसे कहा गया है? कार्ले मुलिस को, या फिर फ्लोरेंस नाइटिंगेल को, या फिर रॉबर्ट कॉक को, या फिर एडवर्ड जेनर को। ठीक है, तो अपन देखो एक्सप्लेनेशन जब, अ, आंसर को आपको बताना है कि लाइक एग्जाम में आपने दे दिया है, अभी आपको पता लगाना भी आंसर क्या होगा क्या नहीं होगा, तो इसके लिए अपन ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं करेंगे। ठीक है, वीडियो को छोटा बनाते हुए अपन डायरेक्ट, ताकि एक तो आपका टाइम बचे और साथ साथ में क्या है कि, अ, वीडियो की लेंथ छोटी होगी तो आ-, एक तो आप कम टाइम में ज़्यादा अपने आंसर वगैरह चेक कर पाओगे। ठीक है, तो इस चीज़ को लेंथी बनाने में ज़्यादा मतलब नहीं है। तो आंसर पे बात करते हैं डायरेक्ट अपन एडवर्ड जेनर। ठीक है, तो एडवर्ड जेनर कौन थे? फादर ऑफ वैक्सीनेशन किसको कहा गया? एडवर्ड जेनर को। नेक्स्ट एमसीक्यू है, Bitot spots is the sign of, जो बाइटोट स्पॉट होते हैं, ठीक है, जेरोप्थेल्मिया होता है, नाइट ब्लाइंडनेस होती है, ये सब चीज़ किसकी डिफिशियंसी देखने को मिलती है? Vitamin A deficiency, vitamin B six deficiency, vitamin D deficiency या फिर विटामिन ई डिफिशियंसी। तो बायोट स्पॉट जो है वो विटामिन ए की डिफिशियंसी से हमें देखने को मिलता है। ठीक है, सी एच ओ के सारे क्वेश्चन जो है वो क्लासेस के अंदर समझाए हुए थे, अगर जिन्होंने प्रीवियस क्लासेस हमारी देखी होगी तो उनका अच्छा रिस्पॉन्स रहा होगा इस एग्जाम के अंदर। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, the H I A test for dengue stand for. ठीक है, एच आई ए की आपको फुल फॉर्म पूछी है, एच आई ए टेस्ट किसके लिए होता है? डेंगू के लिए। तो इस टेस्ट की क्या फुल फॉर्म है? हिमेटोलॉजिकल इम्यूनो एसे या फिर हिमेटोलॉजिकल इनहिबिशन एसे या फिर हिमे, या फिर हीमोग्लोबिन इन इम्यूनो एसे या फिर हीमेग्लूटिनेशन इनहिबिशन एसे। तो इसके अंदर हमारा जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? Option number D, haem agglutin, haem agglutination inhibition assay, इसको बोलते हैं एच आई ए को। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, workers of the coal, lead, gold and mica industries can suffer from. ठीक है, तो ऑप्शन हमारे पास में क्या है? Silicosis, anaemia, cataract and eczema. देखिए कभी कभी क्या है, कुछ क्वेश्चंस का आपको जवाब नहीं पता होता है, बट बाकी के ऑप्शंस का आपको पता होता है। एनीमिया आपको क्या पता है, कैटरेक्ट के बारे में आप जानते हो, एक्जिमा के बारे में जानते हो, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सिलिकोसिस, क्योंकि ये तीन नहीं है, लास्ट ऑप्शन क्या पता सिलिकोसिस, तो सिलिका डस्ट से अगर इसको बोलते हैं तो इसको अपन क्या कह सकते हैं, साथ साथ में सिलिकोसिस को और क्या बोलते हैं अपन, ऑक्यूपेशनल लंग डिजीज। ठीक है, अगर अपन एक्सप्लेनेशन करते चलेंगे तो वीडियो काफ़ी बड़ा बन जाएगा और आपके काफ़ी सुटेबल नहीं रहेगा। जल्दी से अपन नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। The denominator in the maternal mortality ratio. ठीक है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो के बारे में पूछा आपसे, रेट के बारे में नहीं पूछा है, ध्यान रखना। ऑप्शन क्या था? Total number of female in that year and area, उस एरिया के अंदर और उस ईयर के अंदर टोटल नंबर कितने थे फीमेल्स के, उसको रखेंगे डिनोमिनेटर में, या फिर number of live birth in the same area and year, उस जो लाइव बर्थ कितनी हुई थी वो आपको पता रखना है उस एरिया के अंदर, उसी सेम एरिया ईयर के अंदर। Next, number of female in the reproductive age group in that area and year, या फिर total population in that area and year. तो देखिए मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो के अंदर अपन क्या ध्यान में रखते हैं डिनोमिनेटर को, ये होता है हमारा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसके अंदर हम total number of live birth in the same area and year को अपन कंसिडर करते हैं अदर ऑप्शन से, ठीक है। तो नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा tachypnoea. Tachypnoea in a newborn is defined as respiratory rate greater than, ठीक है। रेस्पिरेटरी रेट कितने से ज़्यादा बढ़ जाएगी तो उसको हम क्या बोलेंगे, टेकिपनिया कहेंगे। किसके अंदर, न्यूबॉर्न के अंदर। ऑप्शन क्या है हमारे पास में, 80 breath per minute, 30 breath per minute, 40 breath per minute या फिर 60 ब्रीथ पर मिनट, ठीक है। तो टेकिपनिया अपन कब कहेंगे, जब जो न्यूबॉर्न की जो रेस्पिरेटरी रेट है वो हो जाएगी 60 ब्रीथ पर मिनट से ज़्यादा हो जाएगी, लाइक 61 62 भी हो गई उसको अपन टेकिपनिया कह देंगे, ठीक है। 40 टू 60 यहाँ पे क्या नॉर्मल कंडीशन के अंदर बात करते हैं, बट अगर मोर देन 60 यहाँ पे देखने को मिल रही है तो ये टेकिपनिया की कंडीशन है। Next MCQ, Thomas splint is use to immobilise fracture of which bone, ठीक है। थॉमस स्प्लिंट किसके बारे में पूछा है, थॉमस स्प्लिंट के बारे में पूछा है। एक ऐसा स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलती है अपन जब हॉस्पिटल्स के अंदर काम करते हैं तो, तो इसके अंदर क्या करते हैं अपन लेग को अपन यहाँ पे अंदर इसको अपन ट्रैक्शन देके रखते हैं, ठीक है, ताकि लेग जो है वो इमोबिलाइज रहे। तो देखिए ये किसके लिए काम में आता है, ये सबसे सीधी बात है, लेग में कौन कौन सी बोन होती है, फीमर एंड टीबिया फिबुला। तो देखिए यहाँ पे फीमर के लिए मोस्ट एंड करेक्ट आंसर क्या जाएगा आपका, फीमर के लिए, ठीक है। Thomas splint use for immobilise the fracture of femur bone, ठीक है। यहाँ पे टीबिया को भी सपोर्ट मिलता है, बट फीमर को यहाँ पे मेनली ये फीमर के लिए काम में लिया जाता है। नेक्स्ट एमसीक्यू, टीबिया के लिए और भी ट्रैक्शन रहते हैं बट इसको फीमर के लिए काम में लेते हैं। Next MCQ, collection of pus in pleural space is termed as, ठीक है। जो लंग्स का जो जो प्लूरल कैविटी के अंदर जो स्पेस है उसके अंदर अगर क्या हो रहा है, पस का यहाँ पे क्या हो रहा है, कलेक्शन हो रहा है, इसको हमने क्या नाम दिया, क्या टर्म है इसकी, प्लूरेसी बोलेंगे या फिर एम्फाइमा बोलेंगे या फिर एम्फाइसीमा बोलेंगे या फिर प्लूरल इफ्यूजन, ठीक है, या फिर क्या बोलेंगे, प्लूरल इफ्यूजन। तो इसका क्या आंसर बन जाएगा हमारा, ये हो गया क्या, एम्फाइमा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी एम्फाइमा, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, identify the hepatitis which has more risk to transmission through contaminated food and water. देखिए यहीं पे क्वेश्चन है, contaminated through food and water, ऐसा कौन सा हेपेटाइटिस है जो फूड एंड वाटर के कंटामिनेशन से फैलता है। ऑप्शन हमारे पास में क्या है, hepatitis D, hepatitis E, hepatitis B या फिर हेपेटाइटिस सी। देखिए यहाँ पे contamination from food and water से दो दो तरह के हेपेटाइटिस यहाँ पे फैलते हैं, hepatitis A and hepatitis E, ठीक है। ये दोनों सिमिलर रहते हैं, contamination food and water. A यहाँ पे आया नहीं ऑप्शन में, तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, हेपेटाइटिस ई, ठीक है। बाकी के अपने ब्लड बोर्न यहाँ पे कंडीशंस है, ब्लड बोर्न बॉडी सिक्रेशन से यहाँ पे फैलते हैं। Next MCQ, नेक्स्ट एमसीक्यू क्या है? The first milk secreted by mother which is rich rich in protein and anti infective factor. Mother का ऐसा मिल्क जो कब सिक्रेट होता है? फर्स्ट सिक्रेट होता है, सबसे पहले जो सिक्रेशन आता है आफ्टर डिलीवरी मदर का फर्स्ट मिल्क, उसके बाद में वो रिच किसमें है? प्रोटीन्स के अंदर रिच रहता है, साथ साथ में एंटी इन्फेक्टिव फैक्टर्स भी उसमें काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रेजेंट रहते हैं। तो ये कौन सा मिल्क होता है? ऑप्शन हमारे पास पास में क्या है? पोस्टपार्टम मिल्क बोलेंगे इसको, या फिर सप्लीमेंट्री मिल्क, या फिर वॉल क्रीम मिल्क, या फिर कोलेस्ट्रम। तो देखिए आप सभी को पता ही होगा जो फर्स्ट मिल्क सिक्रेशन होता है तो उसको हम क्या कहते हैं? कोलेस्ट्रम। ठीक है, नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, Atorvastatin is used to treat. ठीक है, जो अटोरवा ड्रग होती है एटोरवास्टेटिन, ये किसको ट्रीट करने के लिए काम में ली जाती है? ऑप्शन हमारे पास में क्या है? Bleeding disorder, cardiac arrest, renal stone या फिर हाइपरलिपिडेमिया। देखिए एटोरवास्टेटिन, ठीक है, स्टेटिन ग्रुप की जो कंडीशंस होती है ये आ, ये जिस ड्रग के अंदर आ, जो स्टेटिन नेम लगता है पीछे, जैसे एटोरवास्टेटिन हो गया, तो ये किसको डिक्रीज करती है बॉडी में? लिपिड को। ठीक है, तो हमारा ऑप्शन क्या हो गया? हाइपरलिपिडेमिया के अंदर अपन क्या देंगे? एटोरवास्टेटिन ड्रग को अपन काम में लेते हैं। ठीक है, जो स्टेटिन कैटेगरी की जो ड्रग है वो क्या करती है? लिपिड का बॉडी में डिक्रीज करती है लेवल। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, a communication barrier that involve linguistic problems. ठीक है, लिंग्विस्टिक प्रॉब्लम्स है, वहाँ पे कम्युनिकेशन हो रहा है, उसमें क्या हो रहा है? लिंग्विस्टिक प्रॉब्लम आ रही है। किसमें? जो सेंडर है और जो रिसीवर है, लाइक जो बोल रहा है और जो समझ रहा है, उन दोनों में लिंग्विस्टिक प्रॉब्लम्स फेस हो रही है। तो इस प्रकार के कम्युनिकेशन को क्या कहेंगे? ऑप्शन क्या है हमारे पास में? Environmental factor, semantic factor, sorry environmental barrier, semantic barrier, personal barrier या फिर साइकोलॉजिकल बैरियर। ठीक है, तो जब लिंग्विस्टिक प्रॉब्लम्स की अपन बात करते हैं तो इसके अंदर क्या आता है? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, सिमेंटिक बैरियर इसको अपन नाम देते हैं। ठीक है, सिमेंटिक बैरियर इसको हम कहते हैं। Next MCQ, next MCQ, the constant present of disease within a geographical area is known as. ठीक है, क्या नाम आया है? कांस्टेंट प्रेजेंस ऑफ डिजीज, लगातार कोई जो डिजीज है वो उसके जियोग्राफिकल एरिया में बनी रहती है, इसको हम क्या कहेंगे? एपिडेमिक, एंडेमिक, आइसोलेशन या फिर पेंडेमिक। देखिए इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या होगा? एंडेमिक। ठीक है, आप याद रखने के लिए आप समझ सकते हो कांस्टेंट प्रेजेंट रह रही है मतलब एंडलेस, तो एंड से आप याद रख सकते हो एंडेमिक। ठीक है, एपिडेमिक का क्या मतलब हो गया? सडन आउटब्रस्ट होना। आउट पेंडेमिक का मतलब क्या हो गया? कंट्री से आउटर साइड में निकल जाना, लाइक वो लार्ज जियोग्राफिकल एरिया के अंदर फैल जाना, उसको अपन बोलते हैं pandemic. Okay, next MCQ.
Which of the following hormones plays a role in the thickening of the lining of the uterus. ठीक है, जो यूट्रस की जो लाइनिंग होती है इंटरनल, तो उसको थिकनिंग करने के लिए कौन सा हार्मोन यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल बनाता है? Adrenaline, estrogen, thyroxine and malathion. तो इसके लिए जो हमारा हार्मोन है वो कौन सा है? Estrogen hormone. Next, next MCQ हमारा, iron and folic acid supplementation scheme include weekly administration. ठीक है, आपसे क्या पूछा गया है? वीकली एडमिनिस्ट्रेशन करना है किसका? Iron and folic acid supplementation का। ठीक है, तो कितनी डोज रहेगी इसकी? Elemental iron 500 microgram and folic acid 500 microgram, elemental iron 250 microgram and folic acid 250 microgram milligram and folic acid 250 microgram, elemental iron 100 milligram and folic acid 500 microgram and elemental iron 500 milligram and folic acid 100 microgram. तो देखिए कितना रहता है आयरन एंड फोलिक एसिड का सप्लीमेंटेशन। तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसके अंदर अपन क्या देते हैं? एलिमेंटल आयरन कितना रखते हैं? 100 मिलीग्राम, साथ साथ में फोलिक एसिड कितना रखते हैं? 500 मिलीग्राम, 500 माइक्रोग्राम अपन जो है वो फोलिक एसिड की डोज होती है। Next MCQ, the level of care in which care is generally provided in district hospital. ऐसी ले-, ऐसी, ऐसी लेवल जो कहाँ प्रोवाइड की जा रही है? डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में and community centre at block level. ठीक है, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या फिर ब्लॉक लेवल के जो कम्युनिटी सेंटर है वहां पे लेवल ऑफ केयर अब ये प्रोवाइड करवाई जा रही है, तो वो कौन सा लेवल है, केयर का कौन सा लेवल प्रोवाइड किया जा रहा है इन जगहों पे? ऑप्शन क्या है हमारे पास में? Secondary level, tertiary level, primary level या फिर प्राइमोडियल लेवल। तो देखिए ये केयर का लेवल होता है क्या? सेकेंडरी लेवल। ठीक है, तो अपन बात करें सबसे पहले पीएचसी सब सेंटर पे क्या होता है, प्राइमरी लेवल की केयर दी जाती है। उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल या फिर कम्युनिटी हेल्थ सेंटर, कौन से वाले? ब्लॉक रीजन वाले। ठीक है, साथ साथ में यहाँ पे अपन कम्युनिटी हेल्थ सेंटर भी गिन सकते हैं, बट ऐसे कम्युनिटी सेंटर जो कि ब्लॉक लेवल पे हो और डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, तो ये यहाँ पे जो केयर प्रोवाइड की जाती है वो कौन सी होती है? सेकेंडरी लेवल की। इसके बाद में टर्सरी लेवल की केयर कहाँ पर प्रोवाइड की जाती है? जो सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल होते हैं वहाँ पे टर्सरी लेवल ऑफ केयर की प्रोवाइड की जाती है। Next MCQ, which of the following is not an example of NSAID. ठीक है, एनएसएआईडी नसेड्स का कौन सा एग्जाम्पल नहीं है? आइबुप्रोफेन, फेंटानिल, एटोरिकॉक्सिब या फिर एस्पिरिन। कौन सा ऑप्शन जो है वो एनएसएआईडी नहीं है? तो देखिए फेंटानिल हमारा हो जाएगा क्या, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि फेंटानिल क्या है, ओपोइड एनाल्जेसिक्स के अंदर काम में लिया जाता है इसको। ठीक है, ओपोइड एनाल्जेसिक्स के अंदर काम में लिया जाता है फेंटानिल का। ठीक है, तो ये नसेड्स की ड्रग नहीं है, बाकी की सारी अपन non steroidal anti, anti inflammatory drug में काम में आती है। Next MCQ, The virus which cause small pox, small pox को पॉजिटिव वायरस कौन सा होता है? वेरिसेला, रूबेला, इन्फ्लुएंजा या फिर वेरियोला। तो देखिए स्मॉल पॉक्स को कोज करने वाला वायरस कौन सा है? वेरियोला। चिकन पॉक्स को कौन सा है? वेरिसेला। ध्यान में रखना है, C means chicken pox and variola मिल रहा है आपको, तो वो किसका हो गया? स्मॉल पॉक्स का। Next MCQ, while planning for jaw thrust manoeuvre what is the position of volunteer. ठीक है, जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर जो है वो किस, जब अगर कोई वॉलंटियर है वो जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर परफॉर्म कर रहा है तो उसके अंदर उसकी वॉलंटियर की पोजीशन कौन सी रहेगी? ऑप्शन हमारे पास में left side of the head of the patient, जो पेशेंट का हेड है उसके लेफ्ट साइड में, या फिर पेशेंट के हेड के राइट साइड में, या फिर पेशेंट के हेड के पोस्टीरियर साइड में, या फिर near leg of the patient, या फिर उसके जो पेशेंट के लेग है उसके साइड में। तो देखिए जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर अपन किसका, अपन क्या करते हैं, एयरवे की ओपनिंग करने के लिए जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर को अपन काम में लेते हैं। तो above the head of the patient खड़ा रहेगा वॉलंटियर, तभी वो इफेक्टिव तरीके से वो उसके हेड की पोजीशन को पकड़ पाएगा और माउथ ओपनिंग कर पाएगा। Next MCQ, frost bite occur when body part और स्किन एक्सपोज्ड टू। ठीक है, frost bite occur when body part और skin exposed to freezing cold temperature, metal injury या फिर इंसेक्ट टॉक्सिन या फिर एक्सेसिव हीट से। देखिए फ्रोस्ट बाइट जो है वो किसमें देखने को मिलता है? फ्रीजिंग कोल्ड टेम्परेचर की वजह से जो बॉडी के ऑर्गन्स होते हैं, जो पेरिफेरली एक्सट्रीमिटीज के जो ऑर्गन्स हैं हैंड एंड फुट्स के, वहां पे क्या देखने को मिलता है? फ्रीजिंग एंड कोल्ड टेम्परेचर की वजह से यहाँ पे फ्रोस्ट बाइट देखने को मिलता है। ठीक है, स्किन वहाँ की साइनोटिक हो जाती है, ब्लैकिश हो जाती है अगर वो ट्रीट नहीं हो पाती है तो। नेक्स्ट एम्पुटेशन भी करना पड़ता है अगर वो ट्रीट नहीं होता तो। Next MCQ, insulin is produced by which type of cell in the pancreas. Pancreas के अंदर इंसुलिन को प्रोड्यूस करने वाली सेल कौन सी है? ऑप्शन हमारे पास में islet cell, germ cell, squamous cell या फिर एपिथेलियल सेल। तो इंसुलिन प्रोवाइड, इंसुलिन को कौन प्रोड्यूस करता है? आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस के अंदर। अल्फा सेल किसको करती है? ग्लूकोज को। एंड बीटा सेल किसको करती है? इंसुलिन को। Next MCQ, the crude death rate is defined as the number of death occurring during the year per population estimate by at the mid year. ठीक है, मिड ईयर के अंदर आपको क्या पता लगाना है यहाँ पे? क्रूड डेथ रेट। ठीक है, नंबर ऑफ डेथ कितनी हुई है उस मिड ईयर में और उस मिड ईयर में वहां की पॉपुलेशन क्या थी उस जियोग्राफिकल एरिया के अंदर। ठीक है, तो ये क्या होता है? क्रूड डेथ रेट। तो इसको पॉपुलेशन के लिए अपन किससे मल्टीप्लाई करते हैं? ऑप्शन हमारे पास में क्या है? Ten thousand, thousand, hundred and one lakh. तो देखिए इसके अंदर हमारा आंसर कौन क्या आ जाएगा करेक्ट? वन थाउजेंड। ठीक है, तो वन थाउजेंड हम, हम इसके अंदर यहाँ पे करेक्ट आंसर रखते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, देखिए एक तो होता है देखिए क्रूड बर्थ रेट, crude death rate and infant mortality rate. यहाँ पे चारों में क्या होता है, तीनों में क्या होता है, थाउजेंड से अपन क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं इन सबको, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू, यहाँ पे इन्फेंट में अपन क्या करते हैं, नंबर ऑफ लाइव बर्थ रखते हैं अपन डिनोमिनेटर में, ठीक है। Next MCQ, a person with BMI value 28 will be categorised as, अगर किसी पर्सन की बीएमआई वैल्यू कितनी आ रही है, 28 आ रही है, तो इसको हमने किस कैटेगरी में रखते हैं, अंडरवेट है ये पेशेंट पर्सन, या फिर ओवरवेट है, या फिर ओबेस है, या नॉर्मल कंडीशन है। तो नॉर्मल तो बिल्कुल नहीं है, ये क्या है, ओवरवेट के अंदर कैटेगरी के अंदर आता है अगर बीएमआई 28 हो तो। Next MCQ, prevalence rate includes, ठीक है, प्रिवेलेंस रेट को अपन किसमें इंक्लूड करते हैं, रिकवर्ड केसेज ऑफ डिजीज में, new and old cases of disease में, या फिर पॉपुलेशन एट रिस्क पे, या फिर न्यू केसेज ऑफ डिजीज में। तो देखिए प्रिवेलेंस किसको कहते हैं, न्यू एंड ओल्ड केसेज का मतलब हो गया यहाँ पे क्या, टोटल केस कितना है, ठीक है, new and old, and new का आपको पूछे तो इसके अंदर क्या होता है, इंसिडेंस, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है प्रिवेलेंस एंड इंसिडेंस के अंदर। Next MCQ, which of the following drug is found to be effective in worm infestation such as ascariasis. Ascariasis क्या है, वॉर्म इन्फेस्टेशन है, तो इसके लिए इफेक्टिव ड्रग के बारे में पूछा आपसे। तो देखिए रेबेपेराजोल, एलोप्यूरिनोल, फ्लूकोनाजोल या फिर एल्बेंडाजोल। तो देखिए एल्बेंडाजोल जो ड्रग है वो यहाँ पे मोस्ट इफेक्टिव ड्रग है बाकी के ड्रग्स के, ठीक है। एल्बेंडाजोल को अपन वॉर्म इन्फेस्टेशन में काम में लिया जाता है। नेक्स्ट एमसीक्यू, ठीक है, वॉर्म इन्फेस्टेशन के लिए प्रोग्राम भी चलाए गए हुए हैं, तो वहां पे अपन इस ड्रग को पढ़ते हैं, इसकी डोज को पढ़ते हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, the normal body mass index in adult as per W H O, जो डब्ल्यू एच ओ ने जो गाइडलाइन दी थी किसकी, बीएमआई की, तो उसके अकॉर्डिंग नॉर्मल बॉडी मास कितना होना चाहिए, 25 टू 29 केजी पर मीटर स्क्वायर, या फिर 18.5 टू 24.9 केजी पर मीटर स्क्वायर, या फिर 30 टू 34.9 केजी पर मीटर स्क्वायर, या फिर 16 टू 80 केजी पर मीटर स्क्वायर। तो अपना जो आंसर जो रहेगा इसका वो क्या रहेगा, eighty, eighteen point five to twenty four point nine पर केजी, ये कितना होता है, ये हो गया हमारा नॉर्मल, ठीक है, और ये क्या हो गया, अंडरवेट, ठीक है। Next MCQ, which of the following is the light sensitive portion of the human eye, ठीक है, ह्यूमन आई का ऐसा पोर्शन जो क्या है लाइट से सेंसिटिव है, ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, रेटिना, कंजक्टिवा, कॉर्निया या फिर स्क्लेरा, ठीक है। लाइट सेंसिटिव पूछा है तो रेटिना, ठीक है, रेटिना पे अपनी इमेज बनती है, तो जो अपन यहाँ पे लाइट अपने आंखों में जाती है तो उससे क्या इमेज बनती है, किस पे बनेगी, रेटिना पे, तो सेंसिटिव कौन हुआ, retina. Next MCQ, Which device is used while performing Weber test? ठीक है, वेबर टेस्ट क्या अपन जब परफॉर्म करते हैं तो कौन सी डिवाइस का यूज में लेते हैं? रिफ्लेक्स हैमर का, या फिर ऑडियोमीटर का, या फिर ऑटोस्कोप का, या फिर ट्यूनिक फोर्क का। देखिए वेबर टेस्ट किसके लिए किया जाता है? वेबर टेस्ट किया जाता है कंडक्टिव हियरिंग लॉस का पता लगाने के लिए और या फिर सेंसरी हियरिंग लॉस का पता लगाने के लिए। ठीक है, conductive hearing loss middle side में सेंसरी यहाँ पे इनर ईयर की प्रॉब्लम्स का पता लगाते हैं कि भाई पेशेंट को कंडीशन है क्या हियरिंग लॉस की। ठीक है, एक वर्ड में अपन समझे तो ये किसकी प्रॉब्लम को असेस करता है? हियरिंग लॉस को असेस करता है। तो इसके लिए अपन एक इक्विपमेंट यूज में लेते हैं, वो क्या है? Tuning fork. Next MCQ, which of the following condition of eye is caused by increase intraocular pressure? Eye का जो ओक्यूलर प्रेशर है वो अगर बढ़ जाता है तो कौन सी प्रॉब्लम देखने को मिलती है? ऑप्शन हमारे पास में क्या है? Cataract, trachoma, myopia and glaucoma. ठीक है, जब कभी भी इंट्राओकुलर प्रेशर बढ़ता है तो कंडीशन क्या देखने को मिलती है? ग्लूकोमा। तो नॉर्मल आईओपी कितना होता है? यह होता है ten to twenty one M M H G. ठीक है, अगर इससे ज़्यादा होगा तो ग्लूकोमा की कंडीशन हो सकती है पेशेंट को। ठीक है, कैटरेक्ट वगैरह, ट्रेकोमा, ट्रेकोमा एक कम्युनिकेबल डिजीज है एंड मायोपिया रिफ्लेक्टिव एरर्स के अंदर काम में लिया जाता है ट्रेको एंड यहाँ पे ग्लूकोमा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। Next MCQ, an aneurysm is a bulging और dilation of artery at weak point. जहां पे आर्टरी का क्या होता है, वीक पॉइंट होता है, उसकी इलास्टिसिटी कम हो जाती है। ठीक है, तो वहां पे क्या हो रहा है, उसका डायलेशन होता है, तो इसको अपन क्या बोलते हैं? एन्यूरिज्म बोलते हैं। The artery's diameter should be exceeding at least of the normal range to consider it aneurysm. तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि आर्टरी का डायमीटर कितना होना चाहिए एटलीस्ट ताकि वो क्या एन्यूरिज्म के अंदर कंसिडर किया जाए। ऑप्शन है हमारे पास में क्या है, fifty percent, seventy five percent, twenty percent या फिर थर्टी फाइव परसेंट। तो एटलीस्ट अगर वो उसका फिफ्टी परसेंट से डायमीटर तो होना ही चाहिए, उसका नॉर्मल डायमीटर से फिफ्टी परसेंट उसका डायमीटर बढ़ना चाहिए, डायलेशन होना चाहिए आर्टरी का, तभी उसको अपन क्या बोलेंगे, एन्यूरिज्म के अंदर कंसिडर कर पाएंगे। ओके, नेक्स्ट एमसीक्यू हमारा, specific test to diagnose gastric ulcer is. Gastric ulcer को पता लगाने के लिए कौन सा स्पेसिफिक टेस्ट किया जाता है? ऑप्शन हमारे पास में क्या है, barium swallow test, endoscopy, abdominal ultrasonography या फिर एब्डोमिनल एक्सरे। तो गैस्ट्रिक अल्सर का पता लगाने, पता लगाना आपको, तो काम में क्या आएगी, endoscopy. Next MCQ, the ratio between total population and the surface area is known as. Option question क्या है, आपसे क्या पूछा है, रेशियो पूछा है दोनों का, किसका, total population and surface area. Option क्या है, societal dependency ratio, young age dependency ratio, urbanisation ratio या फिर पॉपुलेशन डेंसिटी।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? ये रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। इसको अपन क्या बोलेंगे? पॉपुलेशन डेंसिटी। तो पॉपुलेशन डेंसिटी किसको कहा? Ratio between total population and the number and the surface area, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? Population density. Next MCQ, which of the following fact is are correct about jaundice. Jaundice के बारे में कुछ फैक्ट्स दिए गए हैं नीचे, तो कौन सा करेक्ट है? बिलिरुबिन लेवल्स आर हाई, जी हाँ बिलिरुबिन लेवल बढ़ा हुआ देखने को मिलता है जॉन्डिस में। Skin and eyes are yellow, जी हाँ बिल्कुल। There is loss of appetite, okay, यहाँ पे एपेटाइट लॉस देखने को मिलती है जॉन्डिस वाले पेशेंट में, बिल्कुल सही है। Pale colour of faecal matter, ठीक है, फीकल मैटर, फीकल मैटर तो वैसे भी नॉर्मल कंडीशंस में अपना पेल येलो कलर का होता है, बट इसके अंदर अगर यूरिन का अगर आता तो वो ज्यादा यहाँ पे एक्यूरेट होता बजाय फीकल मैटर का। तो कौन सा ऑप्शन रहेगा? Option one and two and two and third and one two and three, जी हाँ अपना ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट होगा। Only one second and third वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे करेक्ट है। Next, the average period of living birth, average period of giving birth to a full term baby, एक फुल टर्म बेबी के लिए उसका एवरेज पीरियड कितना होना चाहिए? 250 डेज, 280 डेज, 200 डेज या फिर 150 डेज, ठीक है। तो काफी बेसिक सा क्वेश्चन है, 250 डेज तो होने चाहिए टर्म बेबी के लिए, ठीक है। नेक्स्ट एमसीक्यू 280 डेज, ठीक है, 280 डेज यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट एमसीक्यू, अच्छा ठीक है, नेक्स्ट एमसीक्यू अपन बाकी की आ, जो अपन क्लास अभी कुछ देर में अपलोड कर देंगे उसके अंदर अपन डिस्कस कर लेंगे। तो इसी के साथ अपनी जो सेशन है यही कंप्लीट करते हैं। आपके कुछ डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। Thank you so much, wish you all the best for your exam.